तो एक एक करके हम अपने मेहमानों से बातचीत की शुरुआत करना चाहेंगे। आप सभी का मैं एक बार फिर स्वागत करता हूं। दीपेन जी, आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो दीपेन जी, शुरुआत आपसे ही करते हैं और पहला सवाल यही रखते हैं कि प्राइवेट सेक्टर के हम कई लोगों को देखते हैं जो सरकार के साथ मिलजुल कर सहयोग करते हैं और ये बड़ा महत्वपूर्ण होता है कि किस तरीके से हम ये सहयोग जो है उसको बढ़ाएं, सरकार कैसे एनकरेज करे। तो मुझे बताएं कि किस तरीके से आप लोगों का कॉम्बिनेशन चल रहा है प्राइवेट सेक्टर के साथ में, अन्य लोगों के साथ।
Thank you so much. पहले तो मैं महाराष्ट्र शासन की तरफ से आपका धन्यवाद देता हूं कि आपने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी। अगर उद्योगों की बात की जाए तो उसका जो फ्रंट रनर या जो उसका इंजन है वो प्राइवेट सेक्टर ही है। गवर्नमेंट का काम उसको फैसिलिटेट करने का है और उस काम को हम कितना अच्छे तरीके से कर सकते हैं ये हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। और इस जिम्मेदारी में हमारा रोल ये है कि हम बेहतर से बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी, बेहतर से बेहतर पॉलिसी, बेहतर से बेहतर इकोसिस्टम दें, जिससे कि इंडस्ट्री जो भी है प्राइवेट सेक्टर में, जो भी बिजनेसेस बिजनेस हाउसेस हैं या जो भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, जो भी सर्विस इंडस्ट्री है, वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सके। रहा सवाल स्पेशली एनर्जी सेक्टर का, तो उसके लिए हमने कुछ डेडिकेटेड पॉलिसीज बनाई हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के थ्रू बहुत सारे रिफॉर्म्स किए हैं, सिंगल विंडो सिस्टम का प्रोविजन लेके आया है। ये सारे प्रोविजंस, ये सारे इनिशिएटिव्स इस बात को सुनिश्चित करने की हमारी एक कोशिश है कि जो इंडस्ट्रीज हैं स्पेशली एनर्जी सेक्टर्स में, वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से इन्वेस्टमेंट महाराष्ट्र में लेके आए, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी का प्रोडक्शन करें। और ये पावर जनरेशन जब करने की बात है तो उसमें भी हमारी ये पहल है कि जो ग्लोबल टारगेट्स हमने लिए हैं कार्बन इमिशन को रिड्यूस करने के लिए, उस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए हमने Renewable Energy के जितने भी सोर्सेस हैं, सोलर, विंड और हाइडल, ये सभी को टैप करना है। इसके साथ साथ नई हाइड्रोजन पॉलिसी भी लॉन्च की है, जिसके थ्रू नॉन फॉसिल जो एनर्जी सोर्सेस हैं या नॉन फॉसिल जो पावर सोर्सेस हैं उसको हम बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं।
राघव अग्रवाल जी, रोटोसोल जो कि सोलर पंप्स बनाते हैं, तो राघव जी ये जरूर बताएं कि सोलर पंप्स आप लोग बनाते हैं, निश्चित तौर पर एक व्यावसायिक पहलू रहता है, लेकिन किस तरीके से ये जो सोलर मिशन चल रहा है, Renewable Energy का मिशन चल रहा है, इसको लेकर एनकरेज करने का मिशन सरकार का चल रहा है, उसमें प्राइवेट सेक्टर अपने फायदे के साथ साथ कैसे सहयोग कर रहा है सरकार का?
धन्यवाद। और Bharat Express के managing director, editor in chief साहब का धन्यवाद बहुत बहुत हम लोगों को ये मंच प्रदान करने के लिए, आमंत्रित करने के लिए, और सारी टीम को धन्यवाद इस बहुत ही सुंदर कार्यक्रम को आज आयोजित करने के लिए, जो कि बहुत ही सामयिक विषय है।
सोलर पंप जो हम लोग बनाते हैं वो एक बहुत ही टेक्नोलॉजिकली एक एक्टिव और बहुत ही टेक्नोलॉजी इंटेंसिव एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि हम सरकार के स्पेसिफिकेशन के हिसाब से ही बनाते हैं और सरकार ने कुछ ऐसे स्पेसिफिकेशन बना रखे हैं जिससे कि हमें उसको एक थर्ड पार्टी लैब में टेस्ट कराना पड़ता है और उस टेस्ट में पास होने के बाद ही हम किसी भी सरकार के टेंडर में एलिजिबल होते हैं। तो ये प्रक्रिया एक दिन में नहीं हो सकती क्योंकि ये मैन्युफैक्चरिंग का प्रोडक्ट है और अ, क्योंकि इसमें एग्रीकल्चर, कृषि और किसानों का संबंध है, तो सरकार ने और भी बहुत सारी चीजें ऐसी डाल रखी हैं जिनसे कि सरकारों, जिससे कि किसानों को कोई भी तकलीफ ना हो। उदाहरण के तौर पर जो भी हम लोग पंप सिस्टम उसका बनाते हैं या सप्लाई करते हैं, उसकी एक तो पाँच साल की गारंटी वारंटी है बगैर किसी सवाल को पूछे हुए। आप ये समझ लीजिए कि ये एक ऐसा नियम है जिससे कि पाँच वर्षों के अंदर वो किसान इतना आ, सहज हो जाता है कि उसको ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ती कि अगर इसमें कोई भी तकलीफ हुई, कोई भी समस्या हुई तो उसमें कैसे उसको हम ठीक करेंगे। उसके लिए कंपनी ही जिम्मेदार होती है और, और सरकार उसको मॉनिटर करती है, जैसे कि रिमोट मॉनिटरिंग के थ्रू। और इसमें सिम कार्ड लगा होता है। सिम कार्ड जो है जो कि टेलीकॉम कंपनीज के चैनल के माध्यम से आ, सरकार कैप्चर करती है वो डेटा, और रोज सुबह से शाम तक का दिन भर का डेटा सालों साल पाँच साल तक वो मेंटेन करना होता है। एक ये बहुत बड़ी हम लोगों के लिए एक टेक्निकल चैलेंज है जिसको कि हम लोगों ने सक्सेसफुली निभाया है और निभा रहे हैं।
बजाज साहब, मॉड्यूल प्लेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम जानते हैं कि जब सोलर एनर्जी की बात होती है तो हम इंफ्रास्ट्रक्चर की, एक तो ज़मीन, सूरज कैसा होगा, जो कुदरती बातें उन पर तो ध्यान देते हैं, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर में हम कितनी प्लेट्स को डेवलप कर पाएँगे और उसको लेकर कितने आत्मनिर्भर बन पाएँगे, ये भी बड़ा सवाल खड़ा होता है। आप लोगों को कितना मौका मिल पा रहा है और कितनी संभावनाएँ आप महाराष्ट्र में अभी देखते हैं?
सर्वप्रथम Bharat Express, thank you, thank you so much. Bharat Express परिवार का मैं धन्यवाद देता हूँ और उन्हें बहुत बहुत बधाई देता हूँ ऊर्जा समिट का यह भव्य आयोजन करने के लिए। ये रिन्यूएबल अक्षय ऊर्जा का जो चर्चा है, जो विषय है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो चीज हमारे हमारे समक्ष आ रही है वो है उन स्रोतों से बिजली का उत्पादन करना जो अक्षय है। उसमें सबसे महत्वपूर्ण योगदान सोलर मॉड्यूल का है।
विगत बहुत वर्षों से सोलर की टेक्नोलॉजी भारत के पास नहीं थी। माननीय प्रधानमंत्री के मार्गदर्शन एवं जो पॉलिसी मेकिंग है उसमें डीसीआर कंपोनेंट, जिसको सरल भाषा में स्वदेशी मॉड्यूल्स का जो खपत है, उसकी जो कंपल्शन लाया गया, उसके बाद से मार्केट एवं सरकारी योजनाओं में जो खपत बढ़ी है उसके कारण उद्योग एवं मॉड्यूल की लगातार मांग बढ़ी है। महाराष्ट्र प्रदेश की अगर बात करें तो हम 2010 से महाराष्ट्र में ही सोलर मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं।
जी।
सरकार की जो अभी नीतियां हैं उसके हिसाब से तो अगर इंपोर्ट बंद होता है, इंपोर्ट अभी बहुत सी ड्यूटीज हटा दी गई हैं, ये विषय केंद्र सरकार का है, लेकिन अगर इंपोर्ट की ड्यूटीज जैसे अभी चल रही हैं वैसे चलते रहीं तो उद्योगों को बहुत प्रोडक्शन करना पड़ेगा, उद्योगों को और अपने प्रोडक्शन को बढ़ाना पड़ेगा। माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय ने जैसा बताया, जो उनका टारगेट है पंद्रह हजार मेगावाट का करने का, वो भी कुछ 2030 तक, उन लक्ष्यों को अगर देखते हुए मॉड्यूल फ्रेटर्निटी को, मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग फ्रेटर्निटी को अगर भारत के योगदान में साथ आना है तो उनको अपनी कैपेसिटी दुगनी से भी ज्यादा करनी पड़ेगी अगले पांच से सात वर्षों में, जो कि हमारी कंपनी कर रही है। हम अभी एक साल में 1.2 गीगावाट का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट महाराष्ट्र में ला रहे हैं। आज की घोषणा के बाद जो आज मैं समझा, आज जो हमने देखा कि जो खपत सोलर मॉड्यूल की होने वाली है, चाहे मेगावाट में हो चाहे सोलर पंपिंग डिविजन्स में हो, मुझे तो ये लग रहा है 1.2 गीगावाट की जगह पे 2.4 या 3.6 गीगावाट का प्रोडक्शन प्लांट लगाना भी बहुत उचित और न्यायसंगत होगा, जिससे भारत की इकोनॉमी को बल मिलेगा और हम वन ट्रिलियन की जो महाराष्ट्र सरकार की सोच है उसको बल दे पाएंगे।
जी। मेरे साथ गिरधारी मंत्री जी भी मौजूद हैं। ये महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाते हैं क्योंकि All India Renewable Energy Association के एडवाइजर हैं और हम Renewable Energy की लगातार बात करते रहे। मुझे ये बताइए गिरधारी जी कि आम लोग कितने इसको लेकर सजग है, चाहते तो हैं। मैं बार बार ये इस समिट के दौरान कई लोगों से बात हुई और यही सवाल आया कि बड़ा फैंसी सा लगता है अभी हाल के दिनों में, क्योंकि अब भी हम परंपरागत जो कोयले से मिलने वाली ऊर्जा है या बिजली है उस पर ही ज्यादातर डिपेंडेंसी हमारी है। लेकिन इसको लेकर कितनी अवेयरनेस कर पा रहे हैं और कितना फिजिबल है कि आने वाले समय पर हम पूरी तरह से इस पर डिपेंडेंट होंगे जब आम लोगों की बात आती है, हमारे घरों की बिजली की बात आती है।
नमस्कार। Bharat Express ने जो ये ऊर्जा समिट लिया और खासकर मुझे इस बात की खुशी है और वो धन्यवाद के पात्र है कि Renewable Energy जो कि आज बहुत बड़ा चर्चा का विषय है, क्योंकि वातावरण में जो बदलाव है, जिस तरीके की हम लोग तकलीफें भोग रहे हैं और आने वाले समय में अगर हमने इस पर ध्यान नहीं दिया तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं हमें आने वाली जनरेशन के लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। आपने बात कही, बहुत अच्छी बात कही। कई बार सरकारें आती है और पॉलिटिकल निर्णय हुआ करते हैं कि किसी ने दो रुपए बिजली फ्री कर दी, 200 यूनिट फ्री कर दिए, 400 यूनिट फ्री कर दिए, लेकिन सारी जनता जो है जब ये बिजली मुफ्त में दी जाती है तो उस समय में अड़चने और इसके भुगतान करने के लिए बाकी जो जनता है उनको अपने पैसे से, टैक्स पेयर को अपने पैसे से ये दिया जाता है, तो ये भुगतान का बोझ हम लोगों पर पड़ता है। लेकिन जब प्रधानमंत्री जी को इस बात का ध्यान आया कि हम 300 यूनिट बिजली अगर फ्री दे रहे हैं तो इसका कोई और भी उपाय हो सकता है, तो उसके अंदर में उन्होंने प्रधानमंत्री सौर योजना जो घोषित करी, उस घोषित करने के अंदर में उनका यही था कि हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, लेकिन कैसे देंगे? तो उन्होंने आप अपने घरों के ऊपर में छत पर आप सोलर लगा लीजिए, सोलर लगाकर जो उस सौर ऊर्जा से जो बिजली पैदा होगी उससे आपकी खपत पूरी हो जाएगी और आने वाले तीन साल में जब जिस संयंत्र को, जिस संयंत्र की जो कीमत है उसमें सब्सिडी के माध्यम से उसको अठहत्तर हजार रुपए तक तीन किलोवाट के अंदर में तीन सौ यूनिट बन जाती है बिजली, तो ये अठहत्तर हजार रुपए की सब्सिडी देकर उसकी कीमत पूरी कम कर दी है और आने वाले समय में किसी सरकार को ये प्रलोभन लोगों को देने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
जी,
और लोगों ने यदि इस योजना का फायदा उठाया निश्चित रूप से तो मुझे लगता है कि ये बोझ जो हम लोगों पर पड़ रहा था वो भी बोझ हटेगा और ये बहुत अच्छी योजना है। और जो बहुत बड़ी बात देवेंद्र जी ने आज कही थी कि हमने जमीन ली है बहुत सारा सौर ऊर्जा लगाने के लिए, ये एक करोड़ घरों के ऊपर में आप जब तीन किलोवाट का एक एक सौर यंत्र लगाते हैं तो ये आपके लिए बिना जमीन के आपको सौर छत फ्री के अंदर में बगैर सरकार के इन्वेस्टमेंट में।
यानी इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास बना बनाया है, आप चाहें तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
बिल्कुल हाँ।
बड़ी ये देखिए, हम जब समिट के अंतिम दौर में जा रहे हैं उस समय पर इस तरह के पैनल का बैठना बड़ा जरूरी था। और मैं आपको बता दूं कि दीपेन जी के साथ हम थोड़ा विस्तार से, मैं आपसे सर विस्तार से बातचीत करना चाहता हूं क्योंकि सरकार की कई पॉलिसीज पर आपसे बात हो सकती है, तो मैं आपके साथ आऊंगा। उससे पहले मैं फटाफट बजाज साहब से और राघव जी से एक एक सवाल लेना चाहूंगा। मैं चाहूंगा संक्षेप में, क्योंकि अब हम अंतिम दौर में जा रहे हैं। तो बजाज साहब, पहले आप ही बता दें मुझे कि इस समय पर किसानों को लेकर कई बातें हुई और किसान जो है वो महाराष्ट्र में नहीं पूरे देश में बड़े महत्वपूर्ण हैं। आप जो प्रोडक्शन कर रहे हैं, एक तो सोलर पंप का जिस तरीके से बजाज अग्रवाल साहब आगे बढ़ा रहे हैं और आप जो है वो प्लेट्स का काम कर रहे हैं, ये किसानों के कितने काम आ पा रहा है एक्चुअल फील्ड पर?
सर, जो ये फिगर्स बताए गए हैं ये आ, किसी भी प्रकार के हाइपोथेटिकल फिगर्स नहीं है। दो लाख पैंतीस हजार पंप महाराष्ट्र में लग गए हैं, आठ लाख जो लग रहे हैं वो आ, तीन साल में टेंडर्स हो गए हैं, एम्पैनलमेंट हो गया है। आपको आ, बहुत मजे की बात बता रहा हूं, हर सोलर पंप जो लग रहा है वो सिम एनेबल्ड है। जैसे राघव जी ने अभी बताया, सिम एनेबल्ड का मतलब है जो भी कंसर्न विभाग है, मुख्यमंत्री जी हैं, उप मुख्यमंत्री जी हैं, प्रधानमंत्री जी हैं, जो भी कंसर्न विभाग हैं, हर समय ये निगरानी रख सकते हैं कि उन किसानों का पंप चल रहा है कि नहीं चल रहा है। उनकी सुनवाई के लिए 24 घंटे का सर्विस सेंटर के, राज्य सरकार द्वारा एवं सब कंपनीज द्वारा लगाया गया है, जो उनकी सुनवाई करे एवं नियत समय में उनका पंप सुधार कार्य करके दें। इसमें सबसे विशेष जो बात है वो ये है कि ये जो सोलर पंप लग रहे हैं इसमें पांच वर्षों तक का इंश्योरेंस भी कंपनियों को देना है। अगर किसी प्रकार की बाढ़ आ जाती है, भूकंप आ जाता है या किसी नष्ट किसी भी वजह से किसी भी वजह से नष्ट हो जाते हैं तो उनको हो जाएगा।
नष्ट हो जाते हैं किसी भी वजह से तो उसको कंपनसेट किया जाएगा
तो आप समझें, जो पंप आज लगा उनको पांच साल चलाने की जिम्मेदारी सरकार ने हमें दी है और हम उसको पूरी तरह से निभा रहे हैं, जिसकी निगरानी सरकार स्वयं कर रही है।
भी कंपनी। जी जी राघव जी, आप भी मैं चाहूंगा इस पर एक टिप्पणी करें इस सेशन को खत्म करने के पहले कि किसानों के लिए कितना ये काम आ रहा है और Renewable Energy पंप से आगे बढ़कर और किन-किन क्षेत्रों में मदद कर पाएगी।
अ,
जी जी बोलिए।
जो आप मेरी कंपनी का अगर लोगो देखें तो उसका टैगलाइन है वाटर फ्रॉम द सन। तो ये वाटर फ्रॉम द सन और उसके आगे मैं दो शब्द और जोड़ता हूं, water from the sun without an electric pole. तो समझ में आने की बात यह है जो कि सभी सरकारें अब समझ रही हैं कि किसान को पानी चाहिए, उस वो और पानी के लिए अगर उसको बिजली सोलर के माध्यम से मिलती है तो वो उसको पानी चाहिए। तो जो सरकार के अब स्पेसिफिकेशंस हैं, नियम हैं, जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो टेक्नोलॉजी है, आईओटी का इंप्रूवमेंट है, वो एक सामयिक रूप से सभी चीजों को मिलाकर आज वो डेवलपमेंट हुई है। और जिसमें मेरी जैसी कंपनियां, हम लोगों ने करीब पांच लाख पंप पिछले दस साल के अंदर पूरे देश के अंदर लगा रखे हैं, चाहे वो राजस्थान हो, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र। तो इसलिए ये एक पूरे देश में एक ये नया कार्यक्रम शुरू हुआ है सोलर के माध्यम से। और जैसा कि आज सीएमडी साहब ने बोला कि 8 लाख पंप महाराष्ट्र अकेले लगाने की अगले तीन साल में तैयारी है, तो हम उसके लिए बिल्कुल तैयार हैं और पूरी क्वालिटी और उसको पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ करने के लिए तैयार हैं।
गिरधार जी, बहुत संक्षेप में मैं जानना चाहूंगा कि आम लोगों को लेकर आपका विजन क्या है, या आप इतना एसोसिएशन की बैठकों में रहते होंगे, एडवाइस करते होंगे, आपको क्या लगता है कब तक हम देखेंगे कि रूफ टॉप पर जो है वो सोलर एनर्जी का इस्तेमाल जो है बड़ी तादाद में होने लगेगा?
निश्चित रूप से जो एक तरफ तो महावितरण ने रेट बढ़ाया है, लेकिन लोगों को जो हिसाब से बिल की कमतरता हुई है, तो मैंने देखा है कि इतना अच्छा रिस्पांस मिला है महाराष्ट्र शासन ने, तो और उस रिस्पांस को देखते हुए महाराष्ट्र शासन ने, महावितरण ने तो रेडीमेड मीटर भी देना शुरू कर दिए, जबकि मीटर उनके अधिकार में नहीं था, उनको मीटर दूसरे लोगों को खर्च करना था। लेकिन आज पूरे हिंदुस्तान में महाराष्ट्र सबसे अव्वल नंबर पर है और 100 मेगावाट प्रधानमंत्री सौर योजना के अंदर में रूफटॉप के ऊपर में 100 मेगावाट तक के अब तक लग चुके हैं। आने वाले समय में मुझे लगता है अगले दो साल में 20 लाख रूफटॉप कवर कर दिए जाएंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मंत्री साहब। राघव जी आपका धन्यवाद, बजाज साहब आपका धन्यवाद। दीपेन जी मेरे साथ बने रहेंगे, लेकिन उनका इस सेशन को शुरू करने के लिए मैं धन्यवाद जरूर देना चाहूंगा, क्योंकि ओपनिंग कमेंट आपका था। तो हमारे तीनों गेस्ट ने बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां दी कि प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से इन्वॉल्व है और आने वाले समय में क्या विजन देखने को मिलता है। राकेश गोपाल जी जो कि हमारे सेल्स एंड मार्केटिंग हेड हैं Bharat Express के, मैं उनको आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे तीनों मेहमानों का स्वागत करने के लिए। दीपेन जी यहाँ बने रहेंगे, इस सम्मान में और सम्मान जुड़ जाएगा।